आज के दौर में सफल तो हर कोई होना चाहता है, परंतु क्या हर कोई सफल होता है? नहीं। सफलता के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? सफलता के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है सही समय में सही दिशा में वर्क करना, क्योंकि सफलता के रास्ते में कई सारी रुकावटें, कई सारी बाधाएं आती है जो कि इंसान को सफल होने से रोकती है। तो हेलो बच्चों, मैं हूं Ramesh Nishad in Abhipsa Education For Excellence की इस ऑनलाइन क्लासेस पर आप सभी का स्वागत है। और मैं बात करने वाला हूं स्मार्ट वर्क के बारे में, जिसके द्वारा आप सही समय में सही दिशा में वर्क करके आप अपने मिशन में सक्सेस हो सकते हैं, आप मिशन अपने मिशन में कामयाब हो सकते हैं। क्योंकि हार्ड वर्क तो हर कोई करता है, परंतु क्या हर कोई सफल होता है? नहीं। सफलता के लिए आपको ज़रूरी है स्मार्ट तरीके से वर्क करना, सही समय में सही दिशा में वर्क करना। और हम इसीलिए आपके लिए एक मिशन लेकर के आए हैं जिसका नाम है मिशन 2023, जिसमें छत्तीसगढ़ बोर्ड की कक्षा 10वीं और 12वीं के लिए एक एग्ज़ाम सीरीज चलाई जा रही है, जिसमें आपको ढेर सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाएगी, जैसे P Y Q, previous year questions, chapter wise analysis, mind map, summary, M P questions and blueprint wise questions. Blueprint wise questions क्यों? क्योंकि आपके जो क्वेश्चंस आने वाले हैं वो ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग आने वाले हैं, क्योंकि आपके जो नंबर्स आएंगे, आपके जो मार्क्स आएंगे, वही तो डिसाइड करेंगे ना कि आपने साल भर कितनी पढ़ाई की है, आपने साल भर कितनी मेहनत की है। सो, इसीलिए आपको पढ़ाया जाएगा ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग, और इसीलिए आप जो है अच्छे से पढ़ाई करिए और ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग पढ़ाई करिए ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए। और मैं आपको आज कक्षा 12वीं की english सब्जेक्ट के जो ब्लूप्रिंट है इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो आप भी एक पार्ट बनिए हमारे मिशन का और मिशन 2023 का आप एक हिस्सा बनिए, ठीक है। तो आपको जैसा कि पता होगा कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो जल्द ही आने ही वाली है, और इसमें हम क्या-क्या चीज़ें आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। कक्षा 12वीं की यदि हम बात करें तो कक्षा 12वीं के लिए गणित, jeev vigyan, bhautiki, rasaayan एंड angreji, इतने सारे सब्जेक्ट्स के स्टडी मटेरियल्स आपको प्रोवाइड की जाएगी। अब जैसा कि आप सब जानते हैं कक्षा 12वीं की जो परीक्षा है वो 1 मार्च से स्टार्ट होने वाली है और कक्षा 10वीं की जो परीक्षा है वो 2 मार्च से स्टार्ट होने वाली है। तो इसके लिए आप अलर्ट रहिए। अब हम देखते हैं ब्लूप्रिंट को, ब्लूप्रिंट कैसा है, किस तरह से रहता है और किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो टोटल आपके 80 नंबर्स के क्वेश्चंस आने वाले हैं, जिसमें से रीडिंग कॉम्प्रहेंशन से आपके आने वाले हैं 20 नंबर के, जिसमें क्या क्या चीजें हैं, unseen passage, note making and summary, ये है। अनसीन, अनसीन पैसेज की यदि हम बात करें, यानी अपठित गद्यांश की यदि हम बात करें, तो ये आपके आने वाले हैं 12 नंबर्स के, जिसमें से 5 नंबर के multiple choice questions and 7 number के आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आने वाले हैं।
तो अनसीन पैसेज के क्वेश्चंस के आंसर्स कैसे देने हैं, किस तरह से देने हैं, इसके बारे में हम सेपरेट वीडियोस में डिस्कस करेंगे, ठीक है। नोट मेकिंग यदि बात करें तो नोट मेकिंग से आपके आने वाले हैं चार नंबर के, जिसमें से एक क्वेश्चन आने हैं, इसके फॉर्मेट कैसे लिखे जाते हैं, किस तरह से लिखे जाते हैं, इस पर आपका जो नंबर है वो डिपेंड करेगा। समरी की यदि हम बात करें तो समरी आपके आने वाले हैं चार नंबर के एक क्वेश्चन, ठीक है। तो ये जो समरी है, समरी होता क्या है? समरी इट मीन्स जैसा कि आप मूवी देखते हो, दो घंटे तीन घंटे की मूवी देखते हो, तो क्या आप, यदि आपसे मैं पूछूं कि मूवी में क्या क्या हुआ, तो क्या आप मुझे दो तीन घंटे तक बताते हो? नहीं, आप मुझे पाँच से छः मिनट में कंप्लीट बता दोगे कि ये हीरो था, ये हीरोइन थी, ये विलन था, तो ऐसा ऐसा हुआ। तो यही होता है समरी। तो इन चीज़ों के बारे में, इन टॉपिक्स के बारे में हम सेपरेट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। आगे देख लेते हैं, राइटिंग स्किल से आपके आने वाले हैं थर्टी नंबर के, जिसमें से नोटिस, एडवर्टाइजमेंट, पोस्टर, इनविटेशन, ये सारी चीज़ें आ सकती हैं। खास करके नोटिस एंड एडवर्टाइजमेंट ये ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो ये आपके रहेंगे चार नंबर के एक क्वेश्चन, ठीक है। लेटर, लेटर की यदि हम बात करें, लेटर कैसे लिखे जाते हैं, कौन से फॉर्मेट में लिखे जाते हैं, इसके अकॉर्डिंग आपका रहेगा छह नंबर का एक क्वेश्चन। कंपोजिशन की यदि हम बात करें, जैसे कोई टॉपिक रहता है उसके बारे में आपको आर्टिकल लिखना होता है, तो ये आपके रहेंगे दस नंबर के। उसके बाद आती है ग्रामर की, तो ग्रामर में कई सारी चीज़ें पूछी जा सकती है, जैसे आर्टिकल हो गया, ठीक है, क्वेश्चन टैग है, नरेशन है, वॉइस है, प्रपोजिशन है, टेंस है, ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती है। ये आपके आएंगे दस नंबर के दस क्वेश्चंस। आगे देख लेते हैं लिटरेचर टेक्स्ट बुक्स की, तो इसमें से आपके आएंगे थर्टी नंबर के, फ्लेमिंगो से आपके बीस नंबर के आने वाले हैं और विस्टास से आपके आने वाले हैं दस नंबर के। तो फ्लेमिंगो में आठ नंबर के आपके एमसीक्यूज पूछे जाएंगे और तीन नंबर, दो दो नंबर, दो दो नंबर के तीन क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे और छह नंबर के एक क्वेश्चन। वैसे विस्टास की यदि हम बात करें तो विस्टास से आपके दो दो नंबर के दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे और छह नंबर के एक क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये आपके टोटल दस नंबर के विस्टास से एंड फ्लेमिंगो से आपके बीस नंबर के, तो टोटल आपके क्वेश्चंस आएंगे थर्टी थ्री और नंबर्स रहेंगे एट्टी। तो इस तरह से आप पढ़ाई करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखेंगे और जो जो क्वेश्चंस आने वाले एग्जाम में आ सकते हैं उनके बारे में आगे के वीडियोस में हम बहुत अच्छे से और डिटेल से समझेंगे, ग्रामर पार्ट्स को देखेंगे, लेटर, एप्लीकेशन, नोट्स, पोस्टर कैसे बनाए जाते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में, अनसीन पैसेज को कम से कम समय में कैसे सॉल्व किए जाते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम सेपरेट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। सो इसीलिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। अब और भी कई सारी सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में आगे हम जैसे प्रोवाइड करेंगे, जैसे कि ये सारी चीज़ें हैं आपको हमारी ओर से, यानी अभीप्सा Education For excellence की ओर से आपको प्रोवाइड की जाएगी। अब आप अपने मन में एक विज़न लाइए कि मैं सक्सेस क्यों होना चाहता हूँ, मैं पढ़ाई क्यों कर रहा हूँ, वाई एम आई स्टडिंग। ये अपने मन में रखिए, एक विजन रखिए, क्वेश्चन डालिए अपने दिमाग में कि मैं पढ़ाई क्यों कर रहा हूँ, मेरा मकसद क्या है, मेरा लक्ष्य क्या है, मेरा गोल क्या है और मैं क्यों पढ़ाई कर रहा हूँ या कर रही हूँ। ये क्वेश्चन आप अपने मन में ला, लाइए। अब वाई का जो क्वेश्चन है ये आप इस तरह से भी आप एक विजन के तौर पे देख सकते हैं कि मैं अपने परिवार, अपने माता-पिता का नाम रोशन करना चाहता हूँ, मैं अपने गांव, अपने देश, अपने शहर, अपने राज्य का नाम रोशन करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। ये अपने मन में एक विज़न लाइए। फिर आप अपने मन में क्वेश्चन करिए कि मैं उस विज़न को कैसे हासिल करूँ, मैं अपने उस गोल को कैसे अचीव करूँ, हाउ, ये क्वेश्चन अपने मन में लाइए। फिर आप इसी काम पे आप लग जाइए, आप पढ़ाई पे लग जाइए, क्योंकि आप कर सकते हैं, you can do it. But आपको क्या करनी पड़ेगी, कोशिश करनी पड़ेगी। और आप एक प्लेटफॉर्म का चुनाव करिए, आप हमारे साथ जुड़िए, अभीप्सा Education For Excellence के साथ जुड़िए, जिसमें आपको ढेर सारे जो टीचर्स है, फैकल्टी है, ये आपके साथ है और हम सब आपके साथ हैं। तो इसीलिए आप जो है पढ़ाई में लगिए और हमारे साथ जुड़िए। इसके लिए आप क्या करिए, इसके लिए आप जो है अभीप्सा Education For Excellence की जो वेबसाइट है इस पर विजिट करिए, दिए गए नंबर्स पे कॉल करिए और अभीप्सा Education For Excellence की जो ऐप है आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। अब मैं मिलूंगा इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।